गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज हम बात करेंगे सफल लोगों की सोच के बारे में कि वो किस तरह सोचते हैं। तो दोस्तों, आज हम एक बेस्ट सेलर बुक की समरी के बारे में बात कर रहे हैं, जिसका नाम है Badi Soch Ka Bada Jadu। दोस्तों, आज बेस्ट सेलर बुक है ये। आज इसकी अपन समरी सुनेंगे। ये बुक लिखी है जे स्वार्ट्स ने 1965 में लिखा था, Badi Soch Ka Bada Jadu। इस पुस्तक का उद्देश्य हमें यह समझना है कि हमें बेहतर जीवन जीने के लिए बेहतर सोचना भी ज़रूरी है। आपने सुना भी होगा, हम आज जो भी है वह अपनी पिछली सोच का नतीजा है। अगर हम हमें आने वाली ज़िंदगी बदलनी है तो हमें अपनी सोच बदलनी होगी। सोच व्यवहार बनती है, व्यवहार कर्म बनाते हैं और कर्म जीवन बनाते हैं। डेविड की बुक Badi Soch Ka Bada Jadu के जादुई सुझाव। इस पुस्तक में डेविड हमें बताते हैं कि हमें अपने जीवन के विकास के लिए अपनी सोच के विकास की ज़रूरत है। वे कहते हैं कि इससे पहले कि हम बड़ी चीज़ हासिल करें, हमें अपनी सोच को बड़ी चीज़ों के सोचने लायक बनाना होगा। डेविड के हिसाब से सफलता का कम ज्ञान होना, अमीर माता पिता होना, भाग्यशाली होना, आपकी उन्नति इन सब या किसी के दिमाग में के आकार पर नहीं है, दिमाग के आकार पर नहीं है ये, बल्कि उसके सोच के आकार पर निर्भर करती है। हम आपके साथ Badi Soch Ka Bada Jadu पुस्तक के ऐसे बेहतरीन सिद्धांतों को साझा कर रहे हैं जो आपकी इस पुस्तक को और बेहतर तरीके से समझने और आपके जीवन को बेहतर बनाने में मदद करेगी। पहला सिद्धांत, believe you can succeed and you will. इतिहास हमें बताता है कि किसी भी व्यक्ति के बैंक अकाउंट का साइज, हैप्पीनेस अकाउंट का साइज या आत्मसंतुष्टि के खाते का साइज उस व्यक्ति की सोच के आकार पर निर्भर करता है। लेखक बताते हैं कि अगर हमें खुद पर भरोसा होता है कि हम यह कर सकते हैं तो फिर आपको यह जवाब भी मिलने लगता है कि आप ऐसा कैसे करेंगे। खुद पर भरोसा आपके दिमाग को सवालों के जवाब ढूँढने पर मजबूर कर देता है और यकीन मानिए, आपका दिमाग इतना क्षमता वाला है कि वह आपको हर संभव पाने में मदद करेगा, जो भी आप पाना चाहते हैं। दूसरा, डोंट एक्सक्यूज. आपने ये हमेशा देखा होगा कि जो इंसान जितने कम बहाने बनाता है वह उतनी ही जल्दी सफल होता है और उतना ही बेहतर जीवन जीता है। अपनी गलतियों से बचना और दूसरों पर इसका दोष देना असफलता की पहली और प्रमुख वजह है। आप अपने आसपास देखेंगे कि हर एक आम इंसान आपको यही करते हुए सुनेगा हुआ मिलेगा कि वह यह क्यों नहीं कर पाया, सरकार सही नहीं थी, पर सभी नहीं था, घर भी नहीं था।
दोस्तों का साथ नहीं मिला और ऐसी ही तमाम बातें, लेकिन क्या आपने उन्हें अपने जीवन में कुछ भी बड़ा करते देखा है? Use big bright cheerful words. जब भी आप खुद के बारे में या किसी काम को करने के बारे में ऊर्जा से भरे होकर दूसरों के साथ उसको साझा करते हैं तो यह बातचीत आपके अंदर एक नई प्रकार की ऊर्जा भर देती है और वे सब आपके दिमाग को हर चीज़ को आसानी से करने का निर्देश देते हैं। कोशिश करें कि पहली बार में हर चीज़ के बारे में यह न कहे कि यह तो बहुत मुश्किल है, मैं इसे कैसे करूँगा, बल्कि इसकी वजह कहें यह तो आसान है, मैं इसे सीख सकता हूँ, जिससे इसको और बेहतर तरीके से कर सकूँ। Think how much you want to earn. आपके अक्सर एक कहावत सुनी होगी कि दिन में एक बार तो हम कहते हैं वह सच हो ही जाता है। इस बात की पुष्टि तो हमें इस वक्त नहीं कर सकता, पर हाँ, आप अपने आने वाले पाँच से दस सैलून बनाना चाहते हो या क्या करना चाहते हैं, इस बारे में हमेशा मनन करते रहें, जिससे आपके दिमाग को हमेशा इस बात का निर्देश जाता रहे कि असल में आप क्या चाहते हैं, जिससे वह इसे पूरा करने के रास्ते आपको सुझा पाए। यकीन मानिए, इससे आपके लिए यह पाना आसान होगा जो आप पाना चाहते हैं। Read as a good as you can. कहते हैं आप जिनके साथ रहते हैं आप उन जैसे बन जाते हैं, इसलिए अगर आप सफल और बेहतर इंसान बनना चाहते हैं तो सफल और बेहतर लोगों के विचारों को अपनाइए और इसका बेहतरीन तरीका उनसे संबंधित किताबों को पढ़ना। हमें अपनी इस सोच को और बड़ा करने के लिए आपको ये ऑडियो बुक सुनने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया, वहाँ से जाकर आप इस बुक को परचेज़ कर सकते हो। और ये चैनल अच्छा लगता है आपको तो आप इसे लाइक एंड सब्सक्राइब करें। Six point, learn deep about your work. आप जिस भी क्षेत्र में काम कर रहे हैं या करना चाहते हैं, कोशिश करिए कि उस विषय से संबंधित कुछ न कुछ सीखते रहें। यही नज़रिया आपको उस क्षेत्र में सर्वोत्तम बनाएगा, क्योंकि जब आप हर रोज़ थोड़ा थोड़ा चलते हैं तो मंजिल पर पहुँचते ही इसके साथ ही वह बना रहने की संभावना भी बढ़ जाती है। निष्कर्ष, हमें उम्मीद है कि हमारे माध्यम से बड़ी सोच का बड़ा जादू पुस्तक की है समरी आपको बहुत अच्छी लगी और आपको ये पुस्तक समझने में मदद भी करेगी। आप ये बुक डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया जहाँ जाके आप इसको परचेज कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों। इसके साथ ही इस बुक की समरी समाप्त होती है।